नमस्कार, hindi dictation यूट्यूब channel पर आप सभी का स्वागत है। रेडी हो जाइए पाँच सेकंड में डिक्टेशन लिखने के लिए। उन दिनों संयोग से हाकिम जिला एक रसिक सज्जन थे। इतिहास और पुराने सिक्कों की खोज में उन्होंने अच्छी ख्याति प्राप्त कर ली थी। ईश्वर जाने दफ्तर के सूखे कामों से उन्हें ऐतिहासिक छानबीन के लिए कैसे समय मिल जाता था। वहाँ तो जब किसी अफसर से पूछिए तो वह यही कहता है, मारे काम के मरा जाता हूँ, सिर उठाने की फुर्सत नहीं मिलती। शायद शिकार और सैर भी उनके काम में शामिल है। उन सज्जन की कीर्तियाँ मैंने देखी थीं और मन में उनका आदर करता था, लेकिन उनकी अफसरी किसी प्रकार की घनिष्ठता में बाधक थी। मुझे यह संकोच था कि अगर मेरी ओर से पहल हुई तो लोग यही कहेंगे कि इसमें कोई स्वार्थ है और मैं किसी दशा में भी यह इल्ज़ाम अपने सिर नहीं लेना चाहता। मैं तो हुक्काम को दावतों और सार्वजनिक उत्सवों में नेवता देने का भी विरोधी हूँ और जब कभी सुनता हूँ कि किसी अफसर को किसी आम जलसे का सभापति बनाया गया या कोई स्कूल, औषधालय या विधवाश्रम किसी गवर्नर के नाम से खोला गया तो अपने देश बंधुओं की दास मनोवृत्ति पर घंटों अफसोस करता हूँ। मगर जब एक दिन हाकिम जिला ने खुद मेरे नाम एक रुक्का भेजा कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, क्या आप मेरे बंगले पर आने का कष्ट स्वीकार करेंगे, तो मैं बड़े दुविधे में पड़ गया, क्या जवाब दूँ।
अपने दो एक मित्रों से सलाह ली। उन्होंने कहा, साफ लिख दीजिए, मुझे फुर्सत नहीं। वह हाकिम जिला होंगे तो अपने घर के होंगे। कोई सरकारी व जाब्ते का काम होता तो आपका जाना अनिवार्य था, लेकिन निजी मुलाकात के लिए जाना आपकी शान के खिलाफ है। आखिर वह खुद आपके मकान पर क्यों नहीं आए? इससे क्या उनकी शान में बट्टा लग जाता था? इसीलिए तो खुद नहीं आए कि वह हाकिम जिला हैं। इन अहमक हिंदुस्तानियों को कब यह समझ आएगी कि दफ्तर के बाहर वे भी वैसे ही साधारण मनुष्य हैं जैसे हम या आप। शायद ये लोग अपनी घर वालियों से भी अफसरी जताते होंगे। अपना पद उन्हें कभी नहीं भूलता। पैरा। एक मित्र ने जो लतीफ़ों के चलते फिरते तिजोरी हैं, हिंदुस्तानी अफसरों के विषय में कई बड़ी मनोरंजक घटनाएँ सुनाई। एक अफसर साहब ससुराल गए, शायद स्त्री को विदा कराना था, जैसा आम रिवाज है। ससुर जी ने पहले ही वादे पर लड़की को विदा करना उचित न समझा। कहने लगे, बेटा इतने दिनों के बाद आई है, अभी कैसे विदा कर दूँ? भला छह महीने तो रहने दो। उधर धर्म पत्नी जी ने भी नाइन से संदेश कहला भेजा, अभी मैं नहीं जाना चाहती। आखिर माता पिता से भी तो मेरा कोई नाता है। कुछ तुम्हारे हाथ बिक थोड़े ही गई हूँ। दामाद साहब अफसर थे, जामे से बाहर हो गए। तुरंत घोड़े पर बैठे और सदर की राह ली। दूसरे ही दिन ससुर जी पर सम्मन जारी कर दिया। बेचारा बूढ़ा आदमी तुरंत लड़की को साथ लेकर दामाद की सेवा में पहुँचा, तब जाके उसकी जान बची। 500 शब्द हैं इसमें dictation में।
वर्ड्स थोड़े से अटपटे होंगे क्योंकि ये डेली यूसेज में आते तो हैं लेकिन shorthand नहीं लिखी जाती इन वर्ड्स की, तो उसके लिए आपको परेशान नहीं होना है। आप dictation को दोबारा लिखिए और 50-50% करके लिखिए या 33-33% तीन पार्ट्स में तोड़ के dictation लिखिए, ठीक। नहीं लिख पा रहे हैं बिल्कुल परेशान नहीं होना है, ठीक। सबसे बड़ी बात, परेशान हो जाएंगे तो आपको जो इजी वर्ड आते हैं वो भी आप गड़बड़ लिखेंगे, फिर पढ़ेंगे गड़बड़ और टाइप भी गड़बड़ करेंगे, ठीक। तो गड़बड़ी की शुरुआत हड़बड़ाने से ही है, तो अपने आप को थोड़ा धैर्य में रखिए और पूरा dictation एक फ्लो में यदि आप नहीं लिख पा रहे हैं इस तरह का, तो परेशान मत होइए। dictation को चंक्स में तोड़ दीजिए और उसके बाद उसको रिपीटेटिव मेथड में लिखते रहिए, ठीक। 100 वर्ड्स, 150 वर्ड ऐसे करके आप अपने हिसाब से प्ले कीजिए, फिर रिवाइंड कीजिए, प्ले कीजिए, पढ़िए, फिर से मिला लीजिए, फिर आगे बढ़िए, ठीक। क्योंकि सफलता पानी है इस तरह के मेथड में, तो तरीका यही है कि पूरे चूँकि पूरे मैटर को आप एक साथ तो लिख तो लेंगे, लेकिन पढ़ने में मुश्किल आती है। यदि आप बहुत, क्या कहते हैं, एग्ज़ाम के लिए यदि फोकस नहीं है या फिर आप बहुत सजग नहीं है अपने लिए, तो इतना बड़ा मैटर आप स्वयं से पढ़ भी नहीं पाएंगे। टाइप करने की बात तो थोड़ी दूर हो जाती है, ठीक। तो इसलिए छोटा छोटा मैटर इसी को लिखिए और उसको पढ़ने की कोशिश करिए। जब पढ़ेंगे, सही लिखेंगे और हिंदी ज़रूर देखें कि हिंदी की हमने उच्चारण जो मैंने बोली है और आपने जो सुनी है और लिखा है उसमें कहीं कोई अंतर तो नहीं। कुछ वर्ड इसमें बहुत शानदार हैं, उर्दू के वर्ड्स हैं जो आमतौर पे इस्तेमाल में नहीं आते, तो आप उनको ज़रूर देखें कि वो कैसे लिखे हुए हैं। क्योंकि एक पुरानी किताब है तो उसका मैटर है। और एक क्वेरी आई थी कमेंट में, उन्होंने कहा था कि सर आप जो है थोड़ा पैसेज के लिए बोल दिया करिए या गैप दे दिया करिए ताकि हमको पता चल जाए कि पैसेज चेंज करना है। तो मैं उनकी बात को एक्सेप्ट करता हूँ और कोशिश करूँगा कि फ्यूचर के सभी वीडियोस में मैं थोड़ा सा गैप दे दूँ, ठीक, बजाय बजाय इसके कि पैरा चेंज बोलने के, ठीक। और भी आपके कोई सुझाव हैं तो प्लीज़ आप उसको कमेंट में मेंशन करिए और channel को दूसरों के साथ शेयर कीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिए, channel को सब्सक्राइब कीजिए यदि आप पहली बार इस channel पर आए हैं इस वीडियो के लिए। Thanks a lot.